तो वहीं कानूनी मामले पर राजनीतिक रोटियाँ सेकने की कोशिश केजरीवाल और उनकी टीम को महँगी भी पड़ सकती है। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने केजरीवाल समेत उनके छह साथियों पर आपराधिक मानहानि और मानहानि का केस किया है। यह पूरा मामला डीडीसीए में कथित भ्रष्टाचार के मामले में अरुण जेटली का नाम घसीटने के से जुड़ा हुआ है, जिसका फैसला अब न्यायालय की चौखट पर होगा।
डीडीसीए के मसले पर संसद में वित्त मंत्री ने तमाम आरोपों को खारिज किया तो केजरीवाल समेत छह आम आदमी पार्टी नेताओं के खिलाफ पटियाला हाउस कोर्ट में आपराधिक मानहानि और दिल्ली हाई कोर्ट में मानहानि का केस दर्ज कराकर विरोधियों पर करारा हमला किया। डीडीसीए में अनियमितता के आरोपों पर वित्त मंत्री ने आम आदमी पार्टी को अदालत में घसीट लिया है। सबसे पहले जेटली ने मानहानि का दीवानी मुकदमा दिल्ली हाई कोर्ट में फ़ाइल किया। इसमें अरविंद केजरीवाल, कुमार विश्वास, आशुतोष, संजय सिंह, राघव चड्ढा और दीपक वाजपेयी का नाम है और 10 करोड़ का हर्जाना मांगा गया है। दोपहर बाद वित्त मंत्री अरुण जेटली ने केजरीवाल समेत छह आम आदमी पार्टी नेताओं पर आपराधिक मानहानि का केस दर्ज कराया है। पटियाला हाउस कोर्ट में इस पर 5 जनवरी को सुनवाई होगी।
कोर्ट को पूरी कंप्लेंट के में जो एलिगेशन सारे अक्यूज के बारे में लगाए गए हैं, उनको पढ़ के बताया गया कि किस तरह से ये धाराएँ बनती हैं और किस तरह से इन्होंने ये ऑफेंस कमिट की है। कोर्ट ने सारे सारी एलिगेशंस को मद्देनजर रखते हुए आईपीसी की धारा सेक्शन चार सौ निन्यानवे, पाँच सौ, पाँच सौ एक, पाँच सौ दो आईपीसी रेड विद सेक्शन चौंतीस और पैंतीस में कॉग्निजेंस लिया है और प्री समनिंग एविडेंस के लिए इस केस को 5 जनवरी 2 बजे के लिए रखा गया है।
जेटली जब इस केस के मामले में अपना बयान दर्ज करवाने पहुँचे तो उनके साथ कई केंद्रीय मंत्री, सांसद मौजूद थे। उनके तमाम समर्थक कोर्ट के बाहर मौजूद रहे और नारेबाजी करते रहे। सरकार की ओर से साफ़ कहा गया कि आम आदमी पार्टी के आरोपों में कोई दम नहीं है।
बिल्कुल बेबुनियाद है। अच्छा हुआ हमारे नेता श्री अरुण जेटली ने कोर्ट में चैलेंज किए हैं इसको, इसीलिए मैं मानती हूँ पार्लियामेंट में भी चर्चा करने के लिए खुद आकर के वो सामने आकर के कहे, इसीलिए इसके ऊपर पार्लियामेंट में भी होना चाहिए।
अब जहाँ करप्शन हो, उस करप्शन की अगर तहकीकात ना हो, अगर ऐसा मानना हो दिल्ली के मुख्यमंत्री का, तो ऐसा स्पष्ट कर दे जनता को। वहाँ से उन्होंने पूरा एक दूसरी दिशा दी इस केस को और जेटली जी का नाम उन्होंने लेना शुरू करा। और जिनका किसी भी कंपनी में जिसमें डीडीसी को काम दिया गया, उस किसी भी कंपनी में ना उनका ना उनके परिवार का नाम हो, ऐसे व्यक्ति का जब बार-बार नाम लेकर वो आरोप लगाएँ और भद्दे शब्द इस्तेमाल करें तो वो मानहानि होती है। और आज का जो केस जो दर्ज करा गया वो मानहानि का केस दर्ज करा गया, defamation case दर्ज करा गया।
वहीं आम आदमी पार्टी के नेताओं का कहना है कि वो केस का सामना करने को तैयार हैं।
किसके ऊपर मुकदमा करते हैं ये उनका अपना विशेषाधिकार है, वो उसके लिए स्वतंत्र है।
तमाम आरोप प्रत्यारोपों के बीच कई पूर्व और वर्तमान क्रिकेटर अरुण जेटली के समर्थन में सामने आए हैं। गौतम गंभीर और वीरेंद्र सहवाग के बाद टीम इंडिया के टेस्ट कप्तान विराट कोहली ने भी अरुण जेटली का समर्थन किया है। कोहली ने एक ट्वीट के ज़रिए लिखा है कि उन्होंने हमेशा खेल को सुधारने और खिलाड़ियों की मदद करना चाहा। उन्हें हमारे एसोसिएशन के अध्यक्ष के तौर पर देखना मेरे लिए खुशी की बात है। वहीं एक अन्य खिलाड़ी भारतीय तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा ने भी जेटली का समर्थन किया। ईशांत ने ट्वीट किया है कि अरुण जेटली से मैंने जब भी बात की है तो वह हमेशा मददगार, निष्पक्ष और विनम्र रहे। आम आदमी पार्टी की ओर से तमाम आरोप लगाए गए हैं, लेकिन वित्त मंत्री पहले ही कह चुके हैं कि वो 2013 के बाद डीडीसीए के अध्यक्ष नहीं थे। यही नहीं, इस मामले में यूपीए सरकार की जाँच में भी जेटली के खिलाफ कोई मामला नहीं बना। ऐसे में अब इन आरोपों पर अदालत में ही फैसला होगा। विकास सारथी और रितु वर्मा के साथ news night desk, DD news.